नमस्कार दोस्तों, fast News Daily में आप लोगों का स्वागत है। जिनके बचपन का जुड़ाव नब्बे के दशक से हो, वे शक्तिमान को अब भी नहीं भूल पाए होंगे। शक्तिमान पहला ऐसा सुपर हीरो था जो दुश्मनों को नाश करने के साथ साथ बच्चों को रोज एक नई सीख देता था। बच्चे सारा काम भूलकर शक्तिमान देखने बैठ जाते थे। शक्तिमान का किरदार निभाने वाले मुकेश खन्ना को इस सीरियल ने स्टार बना दिया। शक्तिमान एक बार फिर चर्चा में है, हालांकि इसके पीछे की वजह मुकेश खन्ना नहीं बल्कि कोई और है। दरअसल एक मलयाली निर्देशक ने शक्तिमान का लुक और कॉस्ट्यूम का इस्तेमाल अपनी फिल्म में किया। ये बात मुकेश खन्ना को नागवार गुजरी। मुकेश खन्ना नाराज हुए, जिसके बाद निर्देशक ने माफी मांगी है। दोस्तों, एक छोटी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे नया वीडियो का अपडेट आपके यहाँ पहुँचता रहे सबसे पहले। मलयाली निर्देशक ओमार लुलु ने अपनी फिल्म धमाका के सेट से एक कलाकार की फोटो शेयर की थी, जिसे शक्तिमान का कॉस्ट्यूम पहने हुए दिखाया गया था। इस तस्वीर के आने के बाद सोशल मीडिया पर पहले और अब को लेकर बहस छिड़ गई। जब मुकेश खन्ना को इसकी खबर लगी तो उन्होंने film employees federation of Kerala में इसकी शिकायत करते हुए लीगल एक्शन की चेतावनी दी। टॉय से बातचीत में मुकेश ने कहा कि उन्हें शक्तिमान का इस तरह इस्तेमाल आपत्तिजनक लगा। मुकेश खन्ना ने बताया, मेरे पास किरदार, कॉस्ट्यूम, थीम, म्यूजिक और बाकी चीज़ों का कॉपीराइट है। मेरी अनुमति के बिना कोई फिल्म में या सीरियल में इसका इस्तेमाल नहीं कर सकता। बता दें कि शक्तिमान नब्बे का दौर का ऐसा शो था जिसने खासकर बच्चों को दीवाना बनाया। अभिनेता मुकेश खन्ना के जीवंत अभिनय ने इस किरदार को अमर कर दिया। सीरियल ने 400 एपिसोड सफलतापूर्वक पूरे किए और टीवी की दुनिया में छा गया। शो के खत्म होने के बाद छोटी-छोटी मगर मोटी बातें खूब पसंद किया जाता था। क्या दोस्तों आपने भी शक्तिमान देखा था? क्या आप भी शक्तिमान के फैन थे? तो आप हमारे comment बॉक्स में जरूर बताएं शक्तिमान के बारे में कुछ बातें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।